चलिए दोस्तों देखते हैं कि आज हम क्या सीखने जाएंगे, आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा। आज के टॉपिक को क्लियर करने के लिए दोस्तों गेटवे ऑफ टेली मुख्य मेन्यू है, यहाँ से मैं जाऊंगा वाउचर्स में। मैंने वाउचर्स को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर दिया। दोस्तों हम आ गए वाउचर एंट्री में। मुझे सेल्स वाउचर में एंट्री करनी है तो कीबोर्ड से मैंने F8 press कर दिया। सेल्स वाउचर हमारे सामने इस तरह से ओपन हो गया। F2 press किया और यहाँ पर एक अक्टूबर में ये सेल्स वाउचर में एंट्री करने जा रहा हूँ, तो डेट मैंने कर दी एक अक्टूबर। पार्टीज अकाउंट नेम में हमारा कर्सर आ गया। मैं अर्पित किराना स्टोर को सेल करने जा रहा हूं, ठीक है ना। तो मैंने अर्पित किराना स्टोर का लेजर लगा दिया पार्टीज अकाउंट नेम में, सेल्स लेजर में मैंने सेल्स का लेजर लगा दिया और यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट मैं इनको सेल करने जा रहा हूँ उसकी डिटेल मैं इस जगह पर दे देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले जो भी स्टॉक आइटम मैं इनको सेल करने जा रहा हूँ वो मैं यहाँ पर उसकी डिटेल डाल देता हूँ, ठीक है ना। तो जो मैं अर्पित किराना स्टोर को सेल करने जा रहा हूँ स्टॉक आइटम वो मैंने यहाँ पर डाल दिया। अब मैं क्या, मेरी जो फर्म है आकाश ट्रेडर्स वो GST में रेगुलर रजिस्टर्ड है, तो मैं जो भी सेल करूंगा उस पर मुझे GST टैक्स भी कैलकुलेट कराना होगा। क्योंकि आकाश ट्रेडर्स हमारी जो फर्म है वो मध्य प्रदेश की है, अर्पित किराना स्टोर है ये भी मध्य प्रदेश में ही इनका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस है, तो दोनों एक ही स्टेट की यहाँ पर फर्म हो गई। तो मैं यहाँ पर CGST और SGST टैक्स कैलकुलेट कराऊंगा। मैंने CGST और SGST टैक्स कैलकुलेट करा लिया और इस तरह से दोस्तों इस वाउचर एंट्री को मैंने कर लिया, ठीक है ना। जिस तरह से कि नॉर्मल हम सेल्स वाउचर में एंट्री करते हैं। पेज अप का बटन प्रेस करके मैं इसी एंट्री को वापस लेकर आ गया, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर जब हम देख रहे हैं तो देखिए मैं यहाँ पर अर्पित किराना स्टोर को सेल करने जा रहा हूँ, तो मुझे इसका प्रिंट आउट निकालकर अर्पित किराना स्टोर को देना होगा। अब जब मैं इसका प्रिंट आउट निकालकर अर्पित किराना स्टोर को दूंगा तो वहां पर कुछ डिटेल मुझे शो करानी, उस Sales Invoice की प्रिंट आउट में कुछ डिटेल मुझे शो कराना मैंडेटरी है। कौन सी डिटेल? एक तो सबसे पहले जो हमारी फर्म है आकाश ट्रेडर्स, तो मुझे अपनी कंपनी की डिटेल इस Sales Invoice की प्रिंट आउट में शो कराना मैंडेटरी है। क्या क्या मैंडेटरी है? तो इसमें मुझे क्या करना होगा, अपनी कंपनी का नेम शो कराना होगा, कंपनी का फुल एड्रेस मुझे शो कराना होगा विद सिटी। इसके अलावा कंपनी का प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस जिस स्टेट में है उस स्टेट का नेम भी मुझे इसमें शो कराना होगा। इसके साथ ही साथ यदि हमारी कंपनी GST में रजिस्टर्ड है तो कंपनी का GSTIN यानी goods and services tax identification number भी मुझे इसमें शो कराना मैंडेटरी है। तो ये तो मुझे शो कराना ही कराना होगा। इसके अलावा मैं चाहूँ तो अपनी कंपनी की कॉन्टैक्ट डिटेल्स, जैसे कि कंपनी का मोबाइल नंबर है, है ना, कंपनी के कोई पर्सन है उनका मोबाइल नंबर है, वो मैं इसमें शो करा सकता हूँ। इसके अलावा मेल आईडी है वो भी मैं इसमें शो करा सकता हूँ। तो किस तरह से मुझे Sales Invoice की प्रिंट आउट में कंपनी की पूरी डिटेल जो कि मैंडेटरी है उसको शो करा सकते हैं, हम किस तरह से शो कराएंगे वो आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा। इसके अलावा आप कंपनी की मेलिंग डिटेल्स भी इसमें शो कराना चाहते हैं तो कैसे शो कराएंगे।
इसके अलावा जब मैं Sales Invoice की प्रिंट आउट निकालकर अर्पित किराना स्टोर को दूंगा तो अर्पित किराना स्टोर जो हमारे Buyer हैं इनकी भी हमको डिटेल उसमें शो कराना मैंडेटरी है। यानी हमें जिसको भी हमारा जो भी हमारा Buyer है उसका नेम शो कराना होगा। नेम शो कराने के साथ ही साथ उनका फुल एड्रेस भी मुझे उसमें शो कराना होगा विथ सिटी, है ना। इसके अलावा दोस्तों मुझे इसमें उनकी जो स्टेट है वो स्टेट भी शो करानी होगी और साथ ही साथ प्लेस ऑफ सप्लाई भी मुझे उसमें शो कराना होगा। और इसके साथ ही साथ यदि हमारे Buyer जो भी हैं, है ना, वो यदि GST में रजिस्टर्ड हैं तो उनका GSTIN यानी goods and services tax identification number ये भी शो कराना हमारे लिए मैंडेटरी है। तो किस तरह से आप इसको शो कराएंगे ये आज की वीडियो में बताया जाएगा। मतलब आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये रहेगा कि Sales Invoice की प्रिंट आउट में आप अपनी कंपनी की फुल डिटेल जो कि मैंडेटरी है उसको कैसे शो कराएंगे और इसके साथ ही साथ मेलिंग डिटेल्स आप किस तरह से शो कराएंगे। इसी के साथ ही साथ आपके जो Buyer हैं उनकी सारी की सारी डिटेल और मेलिंग डिटेल आप किस तरह से शो कराएंगे ये मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। अब दोस्तों मैं इसको क्या करता हूं, एस्केप की प्रेस करके बाहर आ जाता हूं क्योंकि ये एंट्री तो मैं कर ही चुका हूं। मैं आ गया यहाँ पर गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू पर। अब दोस्तों कंपनी की डिटेल जो Sales Invoice में हम प्रिंट कराना चाहते हैं तो जरूरी है कि वो डिटेल हमने कहीं ना कहीं दे रखी हो, तभी तो Tally Prime सॉफ्टवेयर उस डिटेल को शो करा पाएगा Sales Invoice की प्रिंट आउट में। तो ये कंपनी की जो डिटेल है वो कहाँ से उठाता है पहले ये जान लेते हैं, क्योंकि जिस जगह पर कंपनी की डिटेल होनी चाहिए उस जगह पर यदि आपने कंपनी की मेलिंग डिटेल नहीं डाल रखी है और एड्रेस आदि नहीं डाल रखा है तो फिर आपके Sales Invoice में वो शो नहीं हो पाएगा प्रिंट आउट में, है ना। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, अल्ट के साथ के प्रेस कर देता हूँ, इस जगह पर आ गया और अल्टर में जाता हूँ। अल्टर में मैंने अपनी कंपनी को अल्टर में खोल लिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर दोस्तों जब हम कंपनी क्रिएट करते हैं, ये वही फॉर्म है जहां पर कि हम कंपनी क्रिएट करते हैं। अब कंपनी क्रिएट करते समय मैंने कंपनी का नेम यहाँ पर डाल रखा है, कंपनी का एड्रेस भी डाल रखा है, तो यहीं से कंपनी का नेम और कंपनी का एड्रेस Sales Invoice की प्रिंट आउट में आएगा, है ना। और इस जगह यदि मैंने कंपनी का एड्रेस नहीं डाल रखा है तो कंपनी का एड्रेस हम शो नहीं करा पाएंगे ना। इसके साथ ही साथ यहाँ पर देखिए मैंने स्टेट भी मेंशन कर रखी है, मध्य प्रदेश, है ना। इसके साथ ही साथ पिन कोड है और मोबाइल नंबर भी मैंने इस जगह पर डाल रखा है कंपनी का। इसके साथ ही साथ जो मेल आईडी है वो भी मैंने इस जगह पर डाल रखी है। तो कंपनी की ये जो डिटेल्स है, यानी कंपनी का नेम, कंपनी का एड्रेस, कंपनी की जो स्टेट है वो और कंपनी की सिटी, इसके साथ ही साथ कंपनी का मोबाइल नंबर और कंपनी की मेल आईडी आदि वो इस जगह से हटाएगा, ठीक है ना। तो ये आपको यहाँ पर डालना जरूरी है, तभी आप शो करा पाएंगे इस डिटेल को, है ना। मैं एस्केप की प्रेस करके बाहर आ जाता हूँ। इसके साथ ही साथ मुझे कंपनी का GST यानी आकाश ट्रेडर्स जो मेरी फर्म है वो GST में रजिस्टर्ड है, तो इनका GSTIN यानी goods and services tax identification number भी मुझे शो कराना मैंडेटरी है। तो वो कहाँ से आएगा, इसके लिए क्या करेंगे, मैं F11 press करते हैं ना हम। F11 press करने के बाद जब हम यहाँ पर टैक्सेशन में आ जाते हैं और टैक्सेशन में आने के बाद enable goods and services tax को यस करते हुए इस जगह पर मैंने क्या कर रखा है, अपनी कंपनी का GST यहाँ पर डाल रखा है ना। तो GST जब मैंने इस जगह पर डाल रखा है तो GST यहाँ से उठाएगा, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि जो भी आप Sales Invoice में प्रिंट आउट कराना चाहते हैं कंपनी की डिटेल, वो आपको उस जगह पर डाल रखनी होगी जिस जगह पर उसको आप डालना आपके लिए जरूरी है, है ना। उस जगह पर नहीं डालेगा। जैसे यहाँ पर मैं अपनी कंपनी का GST नहीं डालता तो मैं Sales Invoice में इसकी प्रिंट आउट में शो नहीं करा पाता, है ना। तो ये जरूरी है कि आपको जो भी यहाँ पर शो कराना अपने Sales Invoice में, वो आपने उस जगह पर डाल रखा हो जहाँ से कंपनी उठाएगी। तो मैंने बताया जहाँ से जो Tally Prime सॉफ्टवेयर वो उठाएगा ना, तो कंपनी डिटेल इस जगह से जाएगी। अब मैंने मेरे जो Buyer हैं, है ना, तो Buyer की डिटेल कहाँ से उठाएगा, चलिए वो भी जान लेते हैं। इसके लिए मैं जाता हूँ अल्टर में। अल्टर में जाने के बाद फिर मैं जाऊंगा लेजर में, और लेजर में जाने के बाद अर्पित किराना स्टोर के लेजर को मैं यहाँ पर सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो हमारे जो Buyer की पूरी डिटेल्स उठाएगा वो यहाँ से उठाएगा, लेजर से, है ना। तो अर्पित किराना स्टोर का जब मैंने लेजर बनाया था तो लेजर बनाते समय देखिए मैंने यहाँ पर इनका मेलिंग डिटेल्स पूरी डाल रखी थी। एड्रेस के कॉलम में मैंने एड्रेस डाल रखा, सिटी भी मैंने यहाँ पर डाल रखी है, स्टेट भी इनकी डाल रखी है। इसके अलावा है ना इनका पिन कोड भी मैंने यहाँ पर डाल रखा है, मैंने ऐसे ही डमी डाल रखा है जो भी है। इसके अलावा देखें तो पैन नंबर में मैंने इनका पैन नंबर भी डाल रखा है, रजिस्ट्रेशन टाइप मैंने रेगुलर करके और इनका GST भी डाल रखा है, यानी goods and services tax identification number भी मैंने इस जगह पर डाल रखा है ना। तो ये यहाँ से उठकर आ जाएगा, ठीक है। और यदि आप इनकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो भी डालना चाहते हैं तो आप यहाँ से क्या करेंगे, F12 प्रेस कीजिए और F12 प्रेस करके इस जगह पर आ जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन में। और कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा लिखा हुआ, उसको आप देखिए यहाँ पर प्रोवाइड कॉन्टैक्ट डिटेल से मैं इसको यस कर देता हूँ और यस करने के बाद एंटर प्रेस करके कंट्रोल के साथ ये प्रेस करके एक्सेप्ट कर लेता हूँ। तो ये देखिए इनका मोबाइल नंबर भी मैंने इस जगह पर डाल रखा है, देखिए यहाँ पर, है ना, मोबाइल नंबर भी मैंने इस जगह पर डाल रखा है इनका। तो ये सारी डिटेल्स जो आपके Buyer की हैं वो सारी डिटेल कहाँ से उठाएगा, Tally Prime सॉफ्टवेयर आपके Buyer के लेजर से, है ना। तो ये मैंने दोनों जगह मेंशन कर रखा है। कंपनी की डिटेल मुझे जिस जगह पर डालनी थी मैंने डाल रखी, कंपनी क्रिएट करते समय कंपनी का GST मुझे जिस जगह पर डालना था मैंने डाल रखा है, क्योंकि मुझे ये सब शो कराना है। और इसके साथ ही साथ पार्टी का लेजर जो हमारे Buyer पार्टी है उसका लेजर में मैंने उससे रिलेटेड सारी डिटेल डाल रखी है, जिससे कि मैं उसको Sales Invoice की प्रिंट आउट में शो करा सकूँ। अब मैं चलता हूँ अपनी उस एंट्री को लेने के लिए। तो इसके लिए मैं चलता हूँ डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, फिर जाऊंगा दोस्तों अकाउंट बुक्स में, और फिर जाऊंगा सेल्स सेल्स रजिस्टर में, है ना। सेल्स रजिस्टर में आएंगे तो यहाँ पर मुझे सारी सेल की एंट्री मिल जाती है। अब जो मैंने एंट्री की थी उसको ओपन कर लेता हूँ, ये ओपन हो गई। अब मुझे इसकी प्रिंट आउट निकालनी है ना, तो प्रिंट आउट निकालते समय निकालने से पहले मैं इसकी प्रिंट प्रिंट प्रीव्यू देखता हूँ ना। तो जिस भी सेल्स वाउचर एंट्री की आपको प्रिंट आउट निकालनी है तो उसके लिए आपको उसको ओपन करके रख लेना, ये तो आपको पता ही होगा। अब यहाँ से दोस्तों मैं जाऊंगा प्रिंट में, ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर आपको प्रिंट लिखा हुआ मिलेगा। मैंने प्रिंट पर कर दिया माउस क्लिक, फिर मैंने यहाँ पर करंट आ गया, करंट को मैंने सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर दिया। अब दोस्तों आ गए हम इस जगह पर, यहाँ देखिए आपको प्रीव्यू लिखा हुआ, सबसे पहले कॉन्फ़िगर लिखा हुआ मिल रहा है, फिर प्रीव्यू लिखा हुआ मिल रहा है और प्रिंट भी लिखा हुआ मिल रहा है। तो मैं प्रिंट करने से पहले पहले प्रीव्यू देखना चाहता हूँ, है ना। तो प्रीव्यू को सिलेक्ट करके और मैंने कर दिया एंटर प्रेस, अल्ट के साथ जेड प्रेस करके इसको जूम कर दिया। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मुझे कंपनी की जो डिटेल्स देनी थी वो यहाँ पर नहीं आ रही, सिर्फ कंपनी का नेम आ रहा है आकाश ट्रेडर्स, है ना। ना तो इनकी स्टेट आ रही है, ना इनका जो एड्रेस है वो आ रहा है, GST I N भी नहीं आ रहा है, कुछ भी शो नहीं हो रहा, जबकि ये शो कराना मेरे लिए मैंडेटरी है। तो किस तरह से शो कराएंगे वो अभी मैं आपको बताऊंगा। Buyer की डिटेल में देखें तो Buyer का नेम शो हो रहा है और इनका सिर्फ एड्रेस शो रहा है। इसके साथ ही साथ इनकी जो स्टेट है वो स्टेट इस जगह पर शो नहीं हो रही है, हो रही है। अर्पित किराना स्टोर का जब मैंने लेजर आपको दिखाया था तो मैंने इनका GST भी डाला था, तो GST भी इस जगह पर शो नहीं हो रहा है। इसके साथ ही साथ मैंने इनका परमानेंट अकाउंट नंबर भी उसमें डाल रखा था, वो भी इस जगह पर शो नहीं हो रहा है। प्लेस ऑफ सप्लाई भी इस जगह पर शो नहीं हो रही है। तो उसको शो कराने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, मैं यहाँ पर वापस आ जाता हूँ एस्केप की प्रेस करके, फिर एस्केप की प्रेस करके और इस जगह पर आ गया, है ना। अभी हम कहाँ गए थे, प्रीव्यू में गए थे। अब प्रीव्यू में नहीं जाएंगे, अब हमको ऐसी सेटिंग करनी है जिससे कि जो भी हमको डिटेल शो करानी है कंपनी की और Buyer की, वो मैं शो करा पाऊँ। सेटिंग करनी होगी इसके लिए दोस्तों अब मुझे यहाँ पर जाना होगा कॉन्फ़िगर में, है ना। तो कॉन्फ़िगर को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया। जब आप कॉन्फ़िगर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे आप प्रिंट कॉन्फ़िगरेशन में। देखिए प्रिंट कॉन्फ़िगरेशन में आ गए और इस जगह दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आना है। इस तरह से आपको डाउन एरो से नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर इस जगह पर लिखा हुआ मिलेगा कंपनी डिटेल्स। देखिए ये आ गई कंपनी डिटेल्स। अब यहाँ पर ही जो जो ऑप्शन है उनको आप यस करके वो डिटेल ला सकते हैं। अब मैं कहाँ पर आ गया, कंपनी डिटेल्स में आ गया। कंपनी डिटेल्स में देख रहे हैं तो यहाँ पर शो कंपनी नेम यस था, इस वजह से क्या हो रहा था, सिर्फ हमारी कंपनी का नेम उस Sales Invoice की प्रिंट आउट में शो हो रहा था। अब इसके नीचे आ जाइए, है ना, मैं डाउन एरो से नीचे आ जाता हूँ। तो शो कंपनी एड्रेस है, इसको दोस्तों आप यस कर दीजिए। इससे क्या होगा, हमारी कंपनी का जो एड्रेस मैंने कंपनी क्रिएट करते समय डाल रखा था वो इस जगह पर आ जाएगा। तो शो कंपनी एड्रेस है, इसको नो है, इसको मुझे यस करना होगा। और यस करने के लिए दोस्तों आपको यस नहीं लिखना है, आपको एंटर प्रेस करना है कीबोर्ड से। मैंने कीबोर्ड से एंटर प्रेस कर दिया तो ये देखिए यस हो गया, है ना। और फिर यस होने के बाद अब क्या होगा, इससे हमारी कंपनी का जो एड्रेस है, है ना, जो मैंने मेंशन कर रखा था वो आ जाएगा ना। इसके बाद फिर नीचे आ जाते हैं हम और नीचे आ जाते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको शो होगा शो GST I N, है ना। इसको भी दोस्तों आपको यस करना है ना। इसको भी यस करने के लिए मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ। अब इससे क्या हो गया कि हमारा जो Sales Invoice का प्रिंट आउट है उसमें कंपनी का नेम भी आ जाएगा, ठीक है ना। इसके साथ ही साथ कंपनी का जो एड्रेस है वो भी आ जाएगा ना। और एड्रेस आने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे और नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो कंपनी का GST है वो भी इस जगह पर शो हो जाएगा। अब मैं क्या करता हूँ, एस्केप की प्रेस करके उसी जगह पर फिर आ जाता हूँ। अब चलता हूँ प्रीव्यू में। प्रीव्यू को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस किया, अल्ट के साथ जेड प्रेस कर देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर अब आप देखेंगे तो यहाँ पर सारी डिटेल इस जगह पर शो होने लगी। देखिए ये हमारी कंपनी का नेम भी शो हो रहा है, इसके साथ ही साथ कंपनी का एड्रेस, कंपनी की सिटी भी शो हो रही है, कंपनी का GST I N भी उसके कॉलम में शो रहा है, स्टेट नेम के कॉलम में कंपनी की स्टेट शो हो रही है और ईमेल एड्रेस में देखिए तो यहाँ पर ईमेल आईडी भी इस जगह पर शो हो रही है। इसके बाद दोस्तों Buyer की डिटेल्स में भी हमको सेटिंग करनी है, तो फिर हम क्या करेंगे, एस्केप की प्रेस करके फिर इसी जगह पर आ जाएंगे। फिर हम चलेंगे कॉन्फ़िगर में। कॉन्फ़िगर को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया और इस जगह पर फिर हम आ गए प्रिंट कॉन्फ़िगरेशन में। प्रिंट कॉन्फ़िगरेशन में आने के बाद मैं शो मोर है इसको कर देता हूँ एंटर, है ना, जिससे कि जो भी और भी डिटेल है वो सारी की सारी इस जगह पर खुलकर आ जाएंगी। अब मैं इस जगह पर आ गया। अब यहाँ पर आने के बाद फिर मैं नीचे आऊँगा। ये देखिए शो मोर जब मैंने कर दिया था तो देखिए कंपनी डिटेल्स में यहाँ पर कुछ और भी आपके सामने इस जगह पर ओपन, ओपन होकर आ गए हैं, है ना। तो अब हम चलते इसी जगह पर फिर आ जाते हैं। देखिए शो कंपनी नेम मैंने कर रखा था या शो कंपनी एड्रेस भी कर रखा था। अब शो फोन नंबर है ना, इसको भी मैं यस कर देता हूँ, है ना, जिससे क्या हो गया कि अभी जब हम देखने गए थे प्रिंट प्रीव्यू तो फोन नंबर हमारा शो नहीं हो रहा था कंपनी का ना, तो शो फोन नंबर इसको भी मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ, है ना। एंटर प्रेस किया तो ये देखिए हमारा जो ये बार बार नीचे चला जाता है। अब हम फिर इस जगह पर आ गए, है ना। सो फोन नंबर मैंने इसको यस करा दिया, है ना। इसके साथ ही साथ शो वेबसाइट है, इसको भी आपको यस करना है तो इसको भी यस कर सकते हैं। शो सी ए एन इसको भी आप यस कर सकते हैं ना। तो इस तरह से आपको कंपनी डिटेल्स के जो भी यहाँ पर आपको फीचर मिल रहे हैं उनमें जो जो भी आपको यस कराना है, जो जो भी शो कराना है उसको आप यहाँ से यस कर दीजिए, ठीक है ना। अब चलते हैं पार्टी डिटेल्स में। पार्टी डिटेल्स में यहाँ पर आए। अब देखिए ये आ गया पार्टी डिटेल्स, यानी Buyer की डिटेल्स को हमको इससे शो करानी होगी ना। तो देखिए यहाँ पर शो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है ना, तो मुझे शो कॉन्टैक्ट डिटेल्स शो करानी है अपनी पार्टी की, यानी जो हमारी Buyer पार्टी है उसका है ना। तो शो कॉन्टैक्ट डिटेल्स मुझे शो कराना है, तो नो है तो मैं इसको यस करने के लिए एंटर प्रेस कर देता हूँ। एंटर प्रेस किया तो देखिए ये हमारी पार्टी डिटेल्स में शो कॉन्टैक्ट डिटेल यस हो गई। इसके बाद show name and address from party master, ये यस था। इस वजह से क्या हो रहा था, पार्टी का नेम शो हो रहा था और एड्रेस जो हमने पार्टी का मास्टर ने पार्टी का जो लेजर बनाया था उससे नेम और एड्रेस हमारा उसमें शो हो रहा था। अब यहाँ पर है, नीचे आएंगे तो शो एड्रेस इन एक कंटिन्यू लाइन। अभी जो आ रहा था हमारा जो Buyer का जो एड्रेस आ रहा था वो दो लाइनों में ऐसे आ रहा था, जैसे पहले तो कुछ लिख के आया, फिर उसके बाद दूसरी लाइन में चला गया, फिर तीसरी लाइन में चला गया। लेकिन आप चाहते हैं show name address from party master, इसको यस कर दिया। अब आप ये चाहते हैं शो एड्रेस इन एक कंटिन्यू लाइन, सीधी लाइन में चले और जब वो लाइन खत्म होने को उसके बाद नीचे आ जाए ना, तो मैं इसको भी यस कर देता हूँ, ठीक है। अब शो एड्रेस इन एक कंटिन्यू लाइन, इसको भी मैंने यस करने के लिए एंटर प्रेस कर दिया। फिर हम आ गए यहीं पर पार्टी डिटेल्स में। पार्टी डिटेल्स में फिर हम आ गए यहाँ पर देखिए शो Buyer का टैक्स रजिस्ट्रेशन नंबर, इसको शो कराना है तो इसको आप शो करा सकते हैं। अब शो पेन यानी परमानेंट अकाउंट नंबर मैं अपनी पार्टी जो हमारी Buyer पार्टी उसको शो कराना चाहता हूँ, है ना। तो इनके लेजर मैंने आपको दिखाया था, मैंने इनका पेन डाल रखा है, तो इसको भी मैं क्या करता हूँ, यस करने के लिए एंटर प्रेस कर देता हूँ, ठीक है। अब हम फिर इस जगह पर आ गए पार्टी डिटेल्स में।
यहाँ है शो बायर्स GST तो हमारे जो Buyer हैं वो GST उनके पास है क्योंकि वो GST में रजिस्टर्ड है, तो इनका मुझको GST I N in goods and services tax identification number भी शो कराना मैंडेटरी है। तो शो बायर्स GST इसको भी मैं यस करने के लिए एंटर प्रेस कर देता हूँ, तो ये भी आ गया, है ना। अब ये भी हमारे उसमें आ जाएगा, जो हमारी प्रिंट आउट आएगी उसमें ये भी आ जाएगा, ठीक है ना। अब हम फिर इस जगह पर आ गए पार्टी डिटेल्स में, है ना। अब इस जगह पर फिर आने के बाद यहाँ पर देखिए show state name and state code. अभी स्टेट नेम शो नहीं हो रहा था, हमारी Buyer पार्टी का प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस जिस स्टेट में था वो अभी शो नहीं हो रही थी, तो मैं क्या करूंगा show state name and state code, इसको भी मैं यस करने के लिए एंटर प्रेस कर दूंगा। इससे क्या होगा कि हमारे जो Buyer की स्टेट है वो स्टेट भी शो होने लगेगी और स्टेट का कोड, हर स्टेट के लिए कोड है GST में, तो वो कोड भी उस जगह पर शो होने लगेगा। मैंने इसको भी कर दिया यस। इसके बाद शो प्लेस ऑफ सप्लाई, ये भी शो कराना आपके Sales Invoice की प्रिंट आउट में मैंडेटरी है, तो शो प्लेस ऑफ सप्लाई पर आ गया और इसको भी यस करने के लिए मैं एंटर प्रेस कर देता हूँ। इसको भी मैंने यहाँ पर इस तरह से एंटर प्रेस कर दिया। अब देखिए मैंने किस किस को यस कर रखा है ना, तो ये देखिए शो पार्टी डिटेल्स की बात करें तो ये देखिए शो कॉन्टैक्ट डिटेल्स को मैंने यस कर रखा है, show name and address from party masters इसको भी मैंने यस कर रखा है, है ना। Show address in a continue line इसको भी मैंने यस कर दिया है। डिस्प्ले नेम ऑफ पार्टीज, तो यहाँ पर नेम ओनली है तो नेम आ जाएगा। आपको कुछ और भी शो कराना है तो एंटर प्रेस करके जाएंगे तो एलियास आदि भी आप शो करा सकते हैं। इसके बाद मुझे show PAN permanent account number show कराना था तो उसको भी मैंने यस कर दिया। इसके बाद Buyer का मुझे GST शो कराना था तो मैंने उसको भी यस कर दिया। इसके अलावा Buyer की जो Buyer हैं हमारे, है ना, तो उनका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस किस स्टेट में, वो स्टेट और स्टेट कोड मुझे शो करानी थी, उसको भी मैंने यस कर दिया। प्लेस ऑफ सप्लाई भी मुझे उसमें यस करानी थी, है ना, तो प्लेस ऑफ सप्लाई का जो कॉलम था उसको भी मैंने यस कर दिया, है ना। और इस तरह से मुझे जो चाहिए थी इसमें मैंडेटरी डिटेल वो मैंने इस जगह पर शो कर दी। अब चलते हैं दोस्तों, बैक आ जाते हैं एस्केप की प्रेस करके। एस्केप की प्रेस किया। अब दोस्तों मैं जाऊंगा प्रीव्यू में ना। अब प्रीव्यू को सिलेक्ट करके मैंने एंटर प्रेस कर दिया, अल्ट के साथ जेड प्रेस कर दिया। अब इसको जूम करके देखते हैं कि जो जो हम चाह रहे थे वो मैंडेटरी डिटेल और उसके साथ ही साथ कॉन्टैक्ट डिटेल इसमें आ रही है या नहीं आ रही। तो इस जगह देखिए अर्पित किराना स्टोर यहाँ पर नाम आ गया और इनका जो एड्रेस था वो कंटिन्यू लाइन में आ रहा है, है ना। कंटिन्यू लाइन को यदि आप नो कर देते तो क्या होता, एक सौ सैंतालीस ऑब्लिक महात्मा गांधी मार्ग आ जाता, फिर उसके नीचे आता नियर न्यू स्टैंड इंदौर, है ना। तो कंटिन्यू लाइन में चाहते तो कंटिन्यू लाइन को मैंने यस कर रखा था। इसके अलावा इसमें जो मैंडेटरी था अर्पित किराना स्टोर का GST शो कराना, तो GST के कॉलम में इनका GSTIN शो रहा है। पैन नंबर के लिए मैंने यस कर दिया था और अर्पित किराना स्टोर के लेजर में मैंने पैन नंबर डाल भी रखा था, तो वो पैन के कॉलम में यानी परमानेंट अकाउंट नंबर भी इनका शो रहा है। स्टेट नेम मुझे शो कराना मैंडेटरी था, तो देखिए स्टेट नेम में इनकी स्टेट मध्य प्रदेश शो रही है और उसका कोड है GST में 23, वो भी इस जगह पर शो रहा है। प्लेस ऑफ सप्लाई मुझे शो कराना मैंडेटरी था, तो इसमें place of supply Madhya Pradesh मैंने शो करा दिया। कॉन्टैक्ट डिटेल्स मुझे इसकी इनकी शो करानी थी, तो इनका नंबर भी मैंने इस जगह पर शो करा दिया।
तो इस तरह से दोस्तों अब जब आप इसकी प्रिंट आउट निकालेंगे तो ये सब कुछ शो हो जाएगा। और ये जो इसमें मैंने अपनी कंपनी की जो डिटेल्स शो कराई हैं या मैंने अपने Buyer की जो डिटेल्स शो कराई हैं, उसमें मैंडेटरी डिटेल्स थी, वो भी मैंने शो करा दी। इसके साथ ही साथ कॉन्टैक्ट डिटेल भी मैंने इसमें शो करा दी। अब देखिए इसमें मेरी कंपनी का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो शो हो रहा है। अगर कोई Buyer है या कोई भी हमसे संपर्क करना चाहता है तो इस नंबर से हम पर संपर्क कर सकता है। इसी के साथ मैंने यहाँ पर मेल आईडी भी अपनी यहाँ पर शो करा दी है। तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी अपनी Sales Invoice की प्रिंट आउट में कंपनी की डिटेल जो मैंडेटरी है वो आपको शो करानी है, Buyer की डिटेल जो मैंडेटरी है वो आपको शो करानी है, तो आपको इस तरह से दोस्तों शो करा लेना। इसके बाद इस जगह पर हम आ जाएंगे और इस जगह पर आने के बाद दोस्तों बैक आ जाएंगे और यहाँ पर यदि आपको प्रिंट करना है तो यहाँ पर प्रिंट जो लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आप इसकी प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। या आप यहाँ पर भी आ गए तो इस जगह पर भी प्रिंट्स हो रहा है, प्रिंट करेंगे जब आप तो क्या होगा, जो जो भी हमने सेटिंग कर रखी है वो सेटिंग हमारी काम करेगी, ठीक है। अब मैं एस्केप की प्रेस करके वापस आ जाता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आज की वीडियो में आपने जान लिया होगा कि किस तरह से आप Sales Invoice की प्रिंट आउट में अपनी कंपनी और Buyer की जो भी मैंडेटरी डिटेल है वो किस तरह से शो करा सकते हैं और ऑप्शनल डिटेल्स यानी मेलिंग डिटेल्स आप किस तरह से शो करा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। धन्यवाद।